और अन्य कही जाती है यह सब बढ़ जाती है और जब हम किसी ऐसी जाती के बारे में बात करते हैं तो दूसरा हिंदू जो है उसको यह समझता है कि ठीक है जैन के बारे में बात करी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है बुद्धिस्ट के बारे में बात करी कोई दिक्कत नहीं है तो यहां मार्चवास निकाला गया इनके समर्थन आप और आपके साथ मैं हूं काजोर नराय और मैं हूं हरीष असौल इस वक्त मिडिल इस्ट में मैदाने जग बना हुआ है फिलिस्तीन इस्राइल के बीच रॉकेट डागी जा रही है लेकिन आज हम इसी से जुड़े एक और होट टॉपिक पर बात करने वाली है यह होट टॉपिक है सनातन वर्सिस इसलाम वो क्यों? हरीज जी आज हम सनातन वर्सिस इसलाम की बात कर रहे है क्यों ऐसा हम कह रहे हैं? क्या वजाए इसके पीछे? देखे, मैं काफी दिन से इसके उपर बोलना चाह रहा था पर मैं पूरी स्टडी करके, पूरे रियक्शन्स देखके इसके पर बोलना चाह रहा है आपने दिखा होगा कि हमारा सनातन धर्म आज के हिंदुस्तान के अंदर ट्रेंड कर रहा है और सनातन धर्म के अंदर कितनी जातिया है सबको एकजूट होने की बात हो रही है और कहीं न कहीं पर वो एकजूटता दिखाई भी देती है पर फिर भी ठाकूर, पंडेट और अन्य कहीं जाती है ये सब बढ़ जाती है और जब हम किसी ऐसी जाती के बारे में बात करते हैं तो दूसरा हिंदु जो है उसको ये समझता है कि ठीक है जैन के बारे में बात करी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है बुद्धिस्ट के बारे में बात करी कोई दिक्कत नहीं है तो कहीं न कहीं सनातन इसमें पिछड़ रहा है अब आए हम मुसल्मान के ओपर मुसल्मान में भी कई जाती है जिस प्रकार से आप जातियां थोड़ी से आप बता देंगी तो मेरे को याद कम होता है उनका होते हैं वैसे ही ये तीनों है अब इनको डीटेल में थोड़ा सा और समझा देती हूं अशाफ में सैयद शेक पठान मिर्जा मोगल जैसे उच्च जातियां आती हैं मुस्लिम समाज के जातियों की तुलिना हिंदों के उच्च जातियों से की जाती है दूसरा वर्ग जो है व अबारी रज्जाग जयती जातियां शामिल है यह वो लोग है जैसे कि हिंदों में अनसुच जाती के लोगों को कहा जाता है यानि कि जहां इतरफ सनातन में जातियां बटी हुई हैं वैसी मुसल्बानों में भी सिर्फ तीन सभू बटे हुए हैं लेकिन बात यहां इसकी हो रही है बात यहां हो रही है कि उसके बावजूद गेरे जब किसी मुसलिम को चोट आती है तो उफ यह कुरे दुनिया से वही में वहीं समझाने की कुशिश कर रहा हूं कि इनका जो कवर है ना जैसे हिंदूों को कवर होना चाहिए एक सनातन इनका कवर के है मुसल्मान एक दुनिया में कहीं पे भी हो किसी भी जाती को हो उच जाती हो नीच जाती हो वटेवर जो भी इनकी जाती है यह अपने हमें डिफाइंड कर रखे हैं लोगों ने और मैं इंट्रेस्टेट भी नहीं उसके अंदर गुशने में पर आउटकम इनका है मुसल्मान मुसल्मा को किसी को पीडा दे रहा है तब भी मुसल्मान एक है तो यह सबसे बड़ी चिंता का विशह है यह हिंदुओं को समझना पड़ेगा और हिंदुओं को इनसे सीखना पड़ेगा इस सीखने की जरूत है बोलते हैं कभी आपको अपने दुश्मन से भी सीखना चाहिए कभी आपको अपने मित्र से भी सीखना चाहिए तो यह सीखने की चीज है पॉजिटिव एनर्जी जो है यह पॉजिटिव है कि एक जुटता कैसे एक ता कैसे लाई जाती है यह इनसे सीखने की जरूत है हम लोग मंदिरों में अंकुष लगाते हैं या किसी हिंदूों में कई जगे ऐसी जगे जहां शुडूल कास्ट को बोलते हैं यह मंदिर में नहीं जा सकता पर आपने मुसलमान को देखा शुकरवार की नवाज सब साथ में पढ़ते हैं वो किसी भी जाती का हो सब साथ में नवाज पर तो यह सीखने की चीज़ हम हिंदू एक जुटता की बात करते हैं तो मुसलमान बोलते कि आप हमारे को लेके नहीं चल रहे हैं ठीक है और हमको दबाया जा रहा है यह इस परकार से कई जगे या कई कई पार्टिया इसी है जो इस तरह की बाते करती हैं जिसमें से कॉंग्रेस है, AIM है, महेबो मुफ्ती की पार्टी है, सीतराम ये चुरी लेफ्ट से हैं इन लोगों के बेयान आप सुनके आश्चर चकितरा जाएंगे, कि ये किस प्रकार से सरफ इनको वोट की राजनिती करने के चकर में ये देश को भूल जाते हैं इनको आपको मनिपूर का कान नजर आता है, जहां इनको अपनी सरकार को घिरना है मैं बोलता हूँ वो निंदनिया है, किसी भी महिला के साथ, दुनिया की किसी भी महिला के साथ, अगर इस तरह के कोई भी दुश्करम होता है, वो निंदनिया है और नहीं होना चाहिए आपने मनिपूर को तो कर दिया कि मनिपूर में सरकार को घिरना था तो आपने कह दिया कि मनिपूर में ऐसा-इसा हुआ पर जब इसराइल में ये काम होता है तो आप किसके सपोर्ट में खड़े होते हो फिलिस्तीन के सपोर्ट में तो आप ने फिलिस्तिन को support क्या मतलब वहां महिला महिला नहीं थी, यहां महिला महिला है, आप अपनी वसुदेव कुटम की जो बात होती है, वसुदेव कुटम जो है, actual माइने में मुसल्मानों ने अपना लिया है, इनका वसुदेव कुटम जो है, मुसल्मान कहीं का भी हो हमारे एक कुटम का है और हिंदू इस चीज़ को भूल गे जिनका ये में था तो ये अब मैं इनके इनकी CWC की मीटिंग हुई तो मैं कहीं बयान इनके आगे पीछे ना हो जाए इसलिए मैं लिख क्या लाया हूँ कॉंग्रेस की फिलिस्तान की समर्थन हमास की समर्थन ही कहा जाएगा बलकुल है न आपने देखा होगा CWC की बैठक में पारित प्रस्ताओं में हमास के हमले की निंदा नहीं की गई ठीक प्रस्ताओं में इसराइल के 700 से जादा लोग मर अभी तक नागरिकों के हत्या हो चुकी है अग कही महिलाओं का रेप हो चुका है पर इसके बारे में कोई जिक्र नहीं है प्रस्ताओं में कई जगे इस्राइल का नाम तक नहीं लिखा गया बल्कि मिडल इस्ट में छिड़ा युद लिखा गया फिलिस्तिन के नाम पर बल्कि लिखा गया है कि CWC वालों ने लिखा है फिलिस्तिन लोगों की जमीन, सासन, आत्म सम्मान, एव गरीमा के साथ जीवन के अधिकारों के लिए लड़ाई है इस तरह से इननों दिखाया कि इननों दिखाया कि फिलिस्तिनियों के साथ अत्याचार हो रहा है अत्याचार के बाद भी एक और लिमिट है वो भी पारो रखिए OVC साब का कहना है अत्याचारी इसराइल है पीडित कौन है फिलिस्तीन है ये OVC साब है क्योंकि मुसल्मान को दर्दू है न कहीं तो वो कुछ भी हो वो आतंकी हो वो पाकिस्तानी हो मतलब पाकिस्तान के मुझा इसमें एक एंगल राजनितिक भी हो जाता है कि मोदी अगर इसराइल हमारा दोस्त है या मोदी सपोर्ट कर रहे है वो सपोर्ट वो भी ठीक है ये भूल गए यहां पर हिंदूस्तान को भूल गए है वही चीज है ना फिर आप ये एकदम भूल गए कि हम तो अभी दो दिन पहले था हम थे कि हम भारत देश के नागरिक हैं हमें कौन ये बूल गए मुसलमान को पीड़ा हो देश वे सब बूल गए इनका सिंपल सा आ गया कि इसराइल जो है वह अत्याचार कर रहा है पिडित कौन है फिलिस्तीन है जबकि फिलिस्तीन को दुनिया के पिचासी देशों ने उसको कहा है कि आतंकी हमला है जब हमास वही से निकला है तो आतंकी हमला है गाजर पत्टी पे आप लगाता है अचा अब कॉंग्रेस की बात करो। कॉंग्रेस के परदेश सचीव राइस्तान के हैं ये और इन्होंने क्या लिखा है, तुम्हारी बहदूरी के किस्से सरयाम करते हैं, ये फिलस्तीन के मुझाइदों हम तुम्हे सलाम करते हैं। सोचे कॉंग्रेस वाले फिलिस्तीन के मुजाहिदों को कह रहे हैं कि हम तुम्हें सलाम करते हैं कि मतलब इनको सिरफ मुसल्मान के वोड चाहिए इसलिए आतंकियों को सलमर्त हों देंगे इसी तरह से सीतारम यचूरी नाम सीतारम अकाम सब और सरकार को कारवाई राइट विंग का अग्रेशन बताते हुए यह कहा है कि यह तब हमार ने हमला इसलिए कि उनका राइट विंग का अग्रेशन था यह तो यह तो यचूरी साब के कहने का हुआ है अच्छा हमारे कितनी युणिस्ति- मुस्लिम युद्टि हैं अलिगर्ड युद्टि है आपका दिल्ली में युद्टि निकाला गया इनके समर्थन यहां मार्श फास निकाला गया बिल्कुल डैली जिनियों में जामिया में मार्श निकाला गई और यहां सब इनके समर्थन में, मतलब यह सोची है कि कुछ भी हो, मुस्लिम एक है, आतंकी हो तो एक, आतंगवादी हमला हो तो एक, तो हिंदुओं को एक साथ कठा होके बोलना चाहिए, एक साथ होना चाहिए, तुम्हें भी अपनी यूनिटी दिखानी चाहिए, मैं कभी इस समर्थन में नहीं रहता था, मैं हमेशा एक देश उसकी बात करता हूँ, आज भी करता हूँ, पर जहां इन्होंने अगर इस तरह का आचरन इनका है, तो हिंदुओं को भी अपना आचरन दिखाना चाहिए, मैं यह नहीं बोलता कि लड़ना चाहिए, या कुछ कर पर एक आचरन आपको दिखाना चाहिए, कि हम किसी भी जाती के हों, हम हिंदु है, यह दिखाना चाहिए, यह फायदा जो है, यह बाकी लोग उठा रहे हैं, कि इनमें एक जुटता नहीं है, इसलिए इस तरह के हरकते, हमारे देश के अंदर इस तरह के जंडे उठते हैं, और यह इस तरह से आतंकियों को समर्थन मिलता है, कई धर्म गुरू भी हैं इसमें, मुस्लिम धर्म गुरू की बात कर रहा हूं मैं, है न, मौलाना हैं इसमें काफे सारे, भादूर सिपाई के नाम पे इनको बोला जा रहा है, यह भादूर सिपाई है, किसी की भहु बेट होई, तो मैं इस पे तब बोलने को आ गया है, कि यह कहां की बादूरी है, और हमारे देश के जो इतने बड़े-बड़े नेता, यह कहां, यह किसी चीज को सपोर्ट कर रहे हैं, इनको सरफ वोट चाहिए, कुछ भी सपोर्ट करेंगे, लेकिन सवाल यह हैं, खाते यहां है पहनते यहां का है, यहां की फिजा में आप सांस लेते हैं, तो आप कैसे फिलिस्तीन का सबर्टार कर सकते हैं, वो भी उन लोगों का जो लगाता है, टॉचर कर रहे हैं, दोजार एकिस पे भी ऐसी हालाद देखे थे हमने, बिल्कुल, वीडियो जैसे हैं, जिने देखकर रूख आप जाएगे, वो वीडियो जना आप देख सकते हैं, किसे को दिखा सकते हैं, महिलाओं का जिकर कर रहे थे आप, वहां की वुमेन एक्टिविस्त थी, उसको निर्वस्त किया गया, उसको ऐसे रस्तियों से बान दिया गया, उसके हाथ पर फिर पूरा गुमाया ग जाँगे, आवाज क्यों निकलती है, यह हमें सोचना पढ़ेगा, आपने कुछ बोल दिया, तो आपको कोई मतलब, आपको कोई नहीं होगा, एक्शन नहीं होगा, इन पर एक्शन होना चाहिए इस तरह के, ऐसी पार्टियों को भी बैन करना चाहिए, जो एक तरह से इनके बयान बाजी से कितना बड़ा दंगा भड़क सकता है आपने कभी सोचा है आप मोधी का विरोध करिए ना लेकिन जो गलत है उसका समर्थन आप कैसे कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं बिलकुल मोधी का विरोध करिए आप ये राजनितिक आपके हो सकते हैं पर मोरिधी का विरोध क उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्हें भी अभिव्यक्तिक आजादी है, उन्हें जीने का हक है, अरे आप देखे नहीं, इतना सा वो देश है, इतना सा उसमें हमास निकाल दिया आपने, हमास उत्पेरिंग दे दिया, हतियार दे दिया, अब इसमें थोड़ा सा जिक्र करूं, इसराइल वैसे तो वर्ल्ड में अपनी बेस्ट टेक्नालोजी को लेके माना जाता है पर कहां से इनकी यह फेलियर हो गया चवी थोड़ा सा टेक्निकली डाउन गई है पर फिर भी हम बोलेंगे कि कोई भी किसी भी प्रकार का हमला किसी भी प्रकार का वो गलत है और बातचीत भी एक सॉलिशन हो सकता है किसी भी चीज का आप पूरी अब एक समझी कि दुनिया दो दो धड़ों में बढ़ गया है अमेरिका ने भी का है और इंडिया ने भी यही का है कि हम इस्राइल के साथ है और इसमें आने वाले जो देश है ना जो समर्थन में देश हैं खाने को पैसान खाने को उनके बास कराशन नहीं पैनने को कपड़ा नहीं पाकिस्तान ठीक है और ऐसे मुस्लिम कंट्रीज काफ लड़ाई आप दूसरे देश के लिए आपस में अपने ही देश में दंगे बढ़ाने की कोशिश करें, चैया वो नीता हो, चैया वो लोग हो, चैया वो चात्र हो, हम क्या सीख रहे हैं, अपने आने वाले भविश्यों को क्या सीखाने की कोशिश कर रहे हैं, यह हमें समझना सब्सक्राइब, क्यानаша मिन सांसी नो 1950 सब्सक्राइब, ऐसे닝 को भी सब्सक्राइब होती है् आपके व्यक्तित्यक्त संस्सक्राइब though with someone has got an eye of theifall वीडियो आपको कैसे रगा कमेंट करके जरूर बताएं और आप किसके समर्थन में हैं और आप सनातन को लेकर या असलाव को लेकर क्या सुछते हैं कमेंट करके जरूर बताएं ताकि हम समझ सके कि हाँ हमारा मेसिज जो है वो सही तरीके से आप लोगों तक पहुंच पा रहा और येलिग।